haathi mere saathi 1971 में बनी हिंदी भाषा की फिल्म है। इसका निर्देशन एम ए तिरुमुगम ने किया। पटकथा सलीम जावेद ने लिखी और संवाद इंदर राज आनंद ने लिखे। ये फिल्म 1971 की सबसे ज्यादा व्यावसायिक सफलता अर्जित करने वाली फिल्म थी। इसमें Rajesh Khanna और तनुजा मुख्य भूमिकाओं में हैं। यह उस समय की किसी दक्षिण भारतीय निर्माता द्वारा बनाई गई सबसे सफल हिंदी फिल्म थी। इसमें लक्ष्मीकांत प्यारेलाल द्वारा संगीत और आनंद बख्शी के बोल थे। फिल्म सलीम जावेद की पहली सहभागिता भी थी, जिन्हें आधिकारिक तौर पर पटकथा लेखकों के रूप में श्रेय दिया गया। राजू Rajesh Khanna चार हाथियों के साथ रहता है। वह उनके लिए सड़क के किनारों पर प्रदर्शन करता है। इसी से उनकी रोजी रोटी चलती है। जब वह छोटा था तो उन हाथियों ने एक तेंदुए से उसकी जान बचाई थी। समय के साथ वह तरक्की करता है और एक चिड़ियाघर प्यार की दुनिया शुरू करता है। इसमें विभिन्न जंगली जानवर उसके हाथियों के साथ रहते हैं, जिनमें से रामू उसके सबसे करीब है। धीरे धीरे वह संपत्ति अर्जित कर लेता है और अपना निजी चिड़ियाघर शुरू करता है। इसमें वह बाघ, शेर, भालू और अपने चार हाथियों को रखता है। वह सभी जानवरों को अपना दोस्त मानता है। बाद में उसकी मुलाकात तनु, तनुजा से होती है और दोनों प्यार में पड़ जाते हैं। तनु के अमीर पिता रतनलाल मदनपुरी इस गठबंधन का विरोध करते हैं, लेकिन बाद में युवा जोड़े को शादी करने की अनुमति दे देते हैं। हालांकि तनु जल्द ही अपने को उपेक्षित महसूस करने लगती है। जब उनका बच्चा पैदा होता है तो हालात बिगड़ जाते हैं। तनु हाथी से उसके बच्चे को शारीरिक नुकसान पहुंचाने के डर से राजू को हाथी और अपने परिवार के बीच चयन करने के लिए कहती है। राजू पत्नी और बेटे के ऊपर अपने जानवर दोस्तों का चयन करता है। अब रामू दोनों को एक साथ लाने का फैसला करता है, लेकिन खलनायक सरवन कुमार के एन सिंह के कारण उसे अपना जीवन बलिदान करना पड़ता है।